अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, हिंदी speech therapy की इस वीडियो में फिर से आपका खैर मकदम है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करेंगे मिस आर्टिकुलेशन के बारे में, ठीक है। और मिस आर्टिकुलेशन में स्पेशली हम बात करेंगे R Consonant के बारे में। दोस्तों, जैसे कि आपके बहुत सारे मैसेज आते हैं R Consonant के ऊपर, तो कि R Consonant पे वीडियो बनाइए, तो आज मैं उसी के ऊपर कुछ टिप्स लेके आया हूँ जो कि आपके लिए बहुत ही बेनिफिशियल है। दोस्तों, अगर आपको तुतलाने की दिक्कत है या आपको मिस आर्टिकुलेशन है, तो जितने भी मिस आर्टिकुलेशन जो भी आपके कॉन्सोनेंट होते हैं, जो आपके जो आप जो आप सही तरह प्रोनाउंस नहीं कर पाते वो ठीक किए जा सकते हैं डेफिनेटली। और मैंने काफ़ी कॉन्सोनेंट पे अलग-अलग therapy मैंने बताई हुई है, तो आप उनके ज़रिए ठीक हो सकते हैं। लेकिन दोस्तों, चार कॉन्सोनेंट ऐसे होते हैं वो काफ़ी मुश्किल होते हैं, जैसे कि र, ल, ड़ और स। ये चार कॉन्सोनेंट ऐसे होते हैं जो जल्दी से ठीक नहीं होते, काफ़ी प्रैक्टिस करने के बाद भी ठीक नहीं हो पाते। तो उसके लिए स्पेशल प्रैक्टिस और स्पेशल therapy की ज़रूरत पड़ती है और वो इतना आसान नहीं होते ठीक करना। तो आज की वीडियो में हम बात करेंगे र कॉन्सोनेंट के बारे में, आर की किस तरह हम therapy करके किस तरह इसको क्योर कर सकते हैं। दोस्तों, आ, क्या होता है, बचपन में हम सभी तुतलाते हैं, ठीक है, हमारी जो टंग पोजीशन होती है वो ठीक नहीं होती, लेकिन जैसे जैसे हम बड़े होते रहते हैं तो हमारी टंग पोजीशन ठीक होती रहती है और हम भी ठीक हो जाते हैं। लेकिन छः साल, सात साल, आठ साल, दस साल के बाद भी हमारे कुछ कॉन्सोनेंट ऐसे होते हैं जो कि वो सही तरह से ठीक नहीं हो पाते, तो हमें वो ठीक करने पड़ते हैं। अगर आप के र में प्रॉब्लम रह जाती है और र आपका पूरी तरह ठीक नहीं होता, तो उस तरह कैसे ठीक किया जा सकता है? तो दोस्तों, र कॉन्सोनेंट में क्या होता है, बहुत से बच्चे क्या होते हैं, र की जगह, जैसे राजू की जगह लाजू बोलते हैं, यानी कि र की जगह ल बोलते हैं, या राजू की जगह याजू, उनका र की जगह य निकलता है, या राजू की जगह आजू ये निकलता है, यानी कि और ही कुछ प्रोनाउंसिएशन निकलती है उनकी, ठीक है। तो उसके लिए हमें सबसे पहले उसकी टंग पोजीशन हमें करेक्ट करनी होती है। और दोस्तों, जो ये R Consonant में जो दिक्कत आती है, स्पेशली क्या होता है, आपके टंग पे बहुत ज़्यादा भारीपन आने की वजह से ज़्यादा दिक्कत आती है, क्योंकि टंग में बहुत ज़्यादा भारीपन होता है, इस वजह से ये दिक्कत आती है। तो इसके लिए हमें सबसे पहले पूरी टंग पे काम करना होता है, फिर हम इसकी प्रोनाउंसिएशन पे ध्यान देते हैं। तो R Consonant में सबसे पहले ज़रूरी है Tongue Exercise, जो मैं आपको कुछ बेसिक एक्सरसाइज बता रहा हूँ जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, ठीक है। इसमें जो पहली एक्सरसाइज है वो उस एक्सरसाइज में क्या करना है, आपने अपनी टंग को हार्ड पैलेट से टच करना है। तो कई बार हमारी टंग पोजीशन ही ठीक नहीं हो पाती, तो उस ये वही एक्सरसाइज है Tongue Exercise, ये आप इसमें फिंगर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। आपने क्या करना है, अपनी टंग को फैलाना है, फैला के और आप टीथ से जहाँ पर आप ल बोलते हो उससे ठीक थोड़ा सा पीछे इसको टच करना है। कैसे, जैसे मैंने टंग को फैलाया और उसको ऊपर टच करूँगा। मैं अपनी फिंगर के सहारे उसको ऊपर लगाने की कोशिश कर रहा हूँ। बहुत से बच्चों की ये लग नहीं पाती है, ठीक है, तो उसको लगाने की प्रैक्टिस करनी है। अगर आपकी लगती है तो तब भी आपको फैला के इसकी प्रैक्टिस करनी है। दूसरी Tongue Exercise है स्प्रेड टंग। आपने टंग को स्प्रेड करना है। इसमें क्या करना है, पहले अपनी टंग को बाहर निकालोगे, दांतों के बीच में फंसाओगे और फिर स्प्रेड करोगे। कैसे? लाइक दिस। इसको आप बार बार एक मिनट दो मिनट तक इसकी प्रैक्टिस करोगे तो इससे क्या होगा, आपकी टंग पे साइड के किनारों पे भारीपन जो है वो ख़त्म होना शुरू हो जाएगा और हल्कापन टंग में आना शुरू हो जाएगा। इसके बाद जो नेक्स्ट एक्सरसाइज है मूव टू सॉफ्ट पैलेट। इसमें मुंह को पूरा खोलना है और टंग को पीछे आपको लेके जाना है सॉफ्ट पैलेट की तरफ। कैसे? जितनी ज़्यादा आप टंग को पीछे लेके जाओगे उतना ज़्यादा अच्छा होगा। इससे एक्सरसाइज के आपके ये नीचे वाला भाग है, जो धागा है जिसको टंग टाई भी बोलते हैं हम, उस पर भी काफ़ी खिंचाव पड़ता है, काफ़ी बेनिफिशियल होता है और टंग पे भी हल्कापन आना शुरू होता है। और इसके बाद जो एक्सरसाइज करनी है वो क्लॉकवाइज एंटी क्लॉकवाइज करनी है। दोस्तों ये थोड़ी सी मुश्किल एक्सरसाइज है, ये प्रैक्टिस करने से ही आती है। तो आपको कैसे करना है, टंग को इस डायरेक्शन में घुमाना है, इस डायरेक्शन में नहीं, इस डायरेक्शन में घुमाना है, लाइक दिस। आप शीशे के सामने बैठ के प्रैक्टिस करें और धीरे धीरे प्रैक्टिस करें। ये बेसिक है, स्टार्टिंग में हम इसी चीज़ से स्टार्ट करते हैं। तो ये हमारी कुछ Tongue Exercise होगी जिसका आप लगातार अभ्यास करोगे, आपकी धीरे धीरे आपकी टंग पोजीशन करेक्ट होगी और आपके टंग पे जो भारीपन है वो धीरे धीरे क्योर होगा। इसके अलावा भी और भी काफ़ी एक्सरसाइज है, आप चाहो तो कोई भी एक्सरसाइज कर सकते हो, क्योंकि हमारा टंग में मूवमेंट लाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। अब हम इसकी टंग पोजीशन पे काम करते हैं, इसकी स्पीच पे काम करते हैं। तो हमें क्या करना है, इसमें टंग में आपने speech therapy में क्या करना होता है कि आप टंग को जहाँ पर ल की पोजीशन होती है उसे जस्ट थोड़ा सा पीछे आप पीछे लेके जाओगे और उस पर क्या करोगे, जैसे आपने टंग को ऊपर लगाया, ठीक है, टंग को फैला के, और थोड़ी सी हवा भी क्रॉस करनी है, ऐसे हवा क्रॉस करनी है, क्योंकि अगर आप ऐसे टंग को लगा के बोलोगे तो ल की साउंड आएगी, ठीक है। कैसे, पहले आप प्रैक्टिस करोगे, मैं टंग को ऊपर लगा रहा हूँ और हवा धकेल रहा हूँ, यानी टंग धकेलेगी और आपको ना थोड़ी कंपन भी महसूस देगी, टंग में हल्की सी कंपन आनी चाहिए ऐसे करके। देखो ये एयर आ रही है, ऐसे वो टकरा के निकलेगी। ठीक है, टंग को ऊपर नीचे और टंग फैला के रखना है और हल्का सा, पूरी टच ना हो, चाहे थोड़ी सी, मतलब वो ना के बराबर। टच का मतलब ये है कि तो टच पूरे प्रेशर से आपने टच कर ली, एक हल्का सा थोड़ा पीछे रखो और एयर को ऐसे निकलने का, यानी कि एयर को निकलने की जगह होनी चाहिए। तो कुछ दिन प्रैक्टिस करने के बाद आप मुंह खोलोगे और Sound को प्रोड्यूस करने की कोशिश करोगे। कैसे? र र र। अगर आपको ल की Sound आ रही है तो थोड़ा सा टंग को और पीछे फैला कर लगाओगे, र र र र, और धीरे धीरे हवा को ज़्यादा धकेलोगे। आप हवा जब पूरे फंस के जाएगी, टंग में फंस के जाएगी, तो टंग में वाइब्रेशन होगी, ठीक है, कंपन पैदा होगी और र में धीरे धीरे क्लैरिटी आएगी। तो दोस्तों ये स्टार्टिंग का जो जो therapy होती है आर की, इस तरह से करनी होती है। धीरे धीरे आप प्रैक्टिस करोगे तो टंग में वाइब्रेशन भी आनी शुरू हो जाएगी। जैसे कि आपने अमेरिकन का आर देखा होगा, वो किस ढंग से बोलते हैं, आर आर आर, यानी उनका र और फोल्ड हो जाता है, पीछे की तरफ हो जाता है, टंग ज़्यादा फोल्ड होती है। हमारा इतना ज़्यादा फोल्ड नहीं होता, हमारा ल से जस्ट पीछे ये रखना होता है, क्योंकि हमें र र र ऐसे बोलना होता है। और ये स्टार्टिंग में आपको ऐसे ही इसकी प्रैक्टिस करनी पड़ेगी, क्योंकि दोस्तों मैं सब कुछ एक साथ नहीं बता सकता, क्योंकि ये बहुत ही मुश्किल कॉन्सोनेंट है, इतना इजी ठीक नहीं होता। तो आपको स्टार्टिंग में अब यही प्रैक्टिस करनी पड़ेगी। धीरे धीरे हम इसकी वाइब्रेशन पे काम करेंगे, इसके प्रोनाउंसिएशन पे काम करेंगे, शब्दों पे काम करेंगे, और उसमें बहुत सारे आर कॉन्सोनेंट होते हैं कि जैसे स्टार्टिंग में र आना राजू, बाद में र आना कमर, बीच में र आना करना, दो बार र आना है जैसे सरासर, आधा र आता है ऋषि। तो इस तरह के आर होते हैं, सभी आर पे काम होता है और धीरे धीरे ये क्योर हो जाते हैं। दोस्तों मैं आपको बस इतना ही बता सकता हूँ कि आर में आपके कितनी भी प्रॉब्लम है, आप किसी भी एज के हो तो उसको केयर कर सकते हो, लेकिन हार्ड वर्क करना ज़रूरी है। आप हार्ड वर्क करोगे तभी ये केयर होगा, अदरवाइज़ ये नहीं होगा। जितनी ज़्यादा आप प्रैक्टिस करोगे, जितनी ज़्यादा Tongue Exercise करोगे और टंग पोजीशन पे ध्यान दोगे तो उतना ज़्यादा सही होगा। दोस्तों अगर इसके बावजूद भी आपको कोई दिक्कत आती है तो आप ऑनलाइन कोर्स ले सकते हैं। ऑनलाइन कोर्स के ज़रिए हम आपको हंड्रेड परसेंट ठीक कर देंगे, जो कुछ ही महीनों में आपकी आर जो कॉन्सोनेंट है बिल्कुल क्योर हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। जब तक के लिए खुदा हाफिज़, बाय।